तो इस सीरीज के अंदर हम NSEJS के लिए फिजिक्स पढ़ते हैं ठीक है और NSEJS 2024 को हम टारी नेगोश कर रहे हैं और इसमें हमने अभी यह सारे चैप्टर्स कवर कर लिए हैं अब अब तक कि अगर एक ब्लॉक है या एक पार्टिकल है जिसका मास है और यह अगर मानलो तो वी स्पीड से ट्राविल कर रहा है तो इसकी जो काइनेटिक एनरजी होती है वो हम हाफ M V स्क्वाइर लिखने है ठीक है अब पहली चीज तो यह दिमांगे रखो बच्चों कि यह जो एक्स्प्रेशन है का यह कंप्लीट एक्स्प्रेशन नहीं है इस इस स्मॉल हम केवल ट्रांसलेशनल मोशन से डील किया करते थे उस समय हम रोटेशनल मोशन से डील ही नहीं करते थे ठीक है फॉर एक्जामपल अभी अगर यही ब्लॉक ठीक है यह जो ब्लॉक है यह अपनी एक्सिस के अबाउट घूमना स्टार्ट कर दो ऐसी एक्सिस के अबाउट इ क्योंकि वो तो अपनी जगह बदल नहीं रहा है लेकिन वी के इमाजिंग कि यह जो घूमती वी बॉड़ी है इसके पास कुछ ना कुछ कानिटिक एनर्जी तो है ठीक है लाइक कानिटिक एनर्जी का मतलबता है एनर्जी पोजस्ट दूटू मोशन तो इसके पास तो कानिट के इनर्जी है फर एक जैसे अगर आप एक पंखे के बारे पर सोचें ठीक है एक फैन है वो अपनी जगह पर घूम रहा है ठीक है तो अगर मैं उसके सेंटर आफ मास की बात करूँ या मैं फैन ओवराल जैसे तूम लोग इंटर्प्रेट कर ले तो फैन तो अपनी जगह ब में ठीक है तो यह सबस broni किये एकक्सप्रेरोऑ लोग сफरेशन नहीं होता है दिस्जेशन इंकंप्लिट िष्वेशसर इत अच्छीं इंट Он अपनी डेंचेज पर आफ भी ट्रॉन अच्यर्श1 पांट 2 लिख रहेए 2 तो अगर रोटिट्थिक या मनेश्टा तो पहले तो यह नोटिस करो कि एक पार्टिकल का मुमिंट आफ इनर्शिया उससे पास होने वाली किसी भी एक्सिस के बाउट जीरो हो जाएगा पार्टिकल की काइनिटिक इनर्जी जब लिखेंगे तो वो तो केवल और केवल हाफ एम वी स्क्वार ही हो सकती है इसको जब और कीवल ट्रांसलेशनलिक आप今 नहीं हो सकती है तो नहीं हो सकती है तो पार्टिकल दिते हो गया अगर only translational motion हो रहा है, ठीक है, तो क्या करेंगे, अगर only rotational motion हो रहा है, ठीक है, तो क्या करेंगे, और अगर मानलो translation plus rotation दोनों हो रहा है, तो क्या करेंगे, ठीक है, अब मैं यहाँ पर एक और चीज़ अभी clear कर देता हूँ, ताकि तुम लोगों को पता रहा है, यह दोनों case एक दूसरे में, मतलब, it depends on the perspective कि तुम कहा बैठ के देख रहे हो, तुम अपनी जगह बदल दोगे, तो तुमें कोई motion translation plus rotation नदर आ सकता है, ठीक है, और तुम जगह बदल दोगे, तो हो सकता है, okay, rotational नदर आ है, लेकिन अभी हम यह इस distinguish, या इस difference को हम समझेंगे, 11th में जब rotation पढ़ेंगे, अभी के लिए यह मान रहते हैं, कि तीन सिनारियों हमारे पास, कि अगर only translational motion हो, तो क्या होगा, only rotational हो, तो क्या होगा, rotation plus translation हो, तो क्या होगा, क्योंकि इसने at least तुम start कर पाओगे, यह जो kinetic energy वारा topic है, इसको start कर पाओगे, इसको address कर पाओगे, तो पहले में बात करता हूँ, only translational motion की, ठीक है, अगर एक rigid body में केवल translational motion हो रहा है, तो इसकी kinetic energy कैसे लिखे जाएगी, तो लेट से एक block ही imagine कर रहूँ, तुम जो बर्जी वो object मान सकते हो, तुम एक disc मान सकते हो, जिसके center को हमने v से move कर रखा है, तुम एक sphere मान सकते हो, तुम एक cylinder मान सकते हो, तुम एक जिसको हमने v से move कर रखा, whatever is the object, तुम है, इनके masses हम m से represent कर दोते हैं, तो इन सारे cases में जो kinetic energy है, वो लिखी जाएगी half mv square ठीक है there is no other kind of motion involved so only translation is there so the kinetic energy will be written as half mv square now what if only rotation is there ठीक है only rotation अगर है तो क्या करेंगे तो अगर cable rotation है ठीक है for example कैसे के इसकी बात कर रहे हैं जैसे मान लो कि ये एक rod है ठीक है ये rod मान लो rotate कर रही है किसी angular velocity से ठीक है तो ये जो axis है इस axis के बाँ rotate कर रही है इसका mass m मान लेते है इसका length l मान लेते है तो f case में kinetic energy कैसे लिखते है उसको हम लिखते है half i omega square i यहाँ पर क्या है this is moment of inertia about the fixed axis of rotation about the fixed axis क्यों बोल रहे है क्योंकि ये axis moved नहीं कर रही है जिसके बाँ rotation हो रहा है वो axis move नहीं कर रही है about the fixed axis of rotation ठीक है तो इसके मैं और example देता हूँ ठीक है जिसके कुछ examples करते है ठीक है जैसे suppose यही वाला case कर देता हूँ पहले मैं ये एक rod है ठीक है इस rod को हमने मान लेते है कि एक end के about hinge कर रखा यानि कि axis हमने इस end से पास करा रखी है pin joint लगा रखा है और ये omega से rotate कर रही है mass m है लेंते हैं तो parity energy क्या लिखेंगे योगा half ml square by 3 remember कि end के about rod का जो moment of energy आता है into omega square तो ये parity energy हो जाएगी ठीक है और example करते हैं जैसे एक different example कर लते है suppose एक disc है ठीक है एक मान लेते है डिस्क है ठीक है अचीजी नहीं बनाई चीजी बनाते है थोड़ी सी चीजी तो बनाएं कर सके हम ठीक है तो मान लो एक disc है ठीक है और ये इस axis के about omega से घूम रही है तो इसके kinetic energy इसका mass m मान लेते है radius r मान लेते है तो यह होगा half mr square by 2 into omega square this will become and if you see this expression is pretty similar to half mv square i की जगे m की जगे i आई आगया v की जगे पर omega आगया ठीक है तो ये ये चीज़ा ही हम करेंगे fix the axis rotation होने पर ठीक है अब अगर मान लो rotation भी हो रहा है translation भी हो रहा है तो क्या करेंगे ठीक है तो अगर मान लो rotation भी है और translation भी है ऐसे case पर चलो इसका example देता है पहले मान लो इस डिस्क है ठीक है इसका center आगे जा रहा है v naught से और ये rotate कर रही है omega से समझा रहा है कि जैसे इसको axle पर चड़ा दिया है तो axle पर तो हमने इसको rotate कर दिया है और फिर axle को पकड़ के आगे move कराने लग गए हम ठीक है तो ऐसे case में क्या होगा तो ऐसे case में काइनेटिक इनरजी लिखा जाता है half जहां से देखना half ICM इस बार center of mass पूचे अक्से पास हो रही है उसके बार moment of initial लिखेंगे so half ICM omega square plus half M M is the mass of the object into VCM square इस तरीके से लिखा लिखा लाता है ठीक है पर एक्जामपल अभी जैसे अगर ये डिस्क के मान लो ये एक uniform डिस्क है इसके लिए क्या लिखेंगे हम इसके लिए काइनेटिक इनरजी हो जाएगी half ICM जाने की MR square by 2 omega square plus half M V naught square because center of mass V naught given है ठीक है तो ऐसे case में फिर काइनेटिक इनरजी इस तरीके से लिखी जाती है ठीक है for example for example मान लेते हैं कि एक डिस्क है ये pure rolling कर रही है हमको ये बता दिया गया है कि ये pure rolling कर रही है तो pure rolling बताने से हम क्या कर सकते हैं अमेगा और V naught में relation निकाल सकते है मतलब अब हमेगा और V naught दोनों देने की ज़रुती है suppose हमें केवल V naught दिया गया था तो omega को हम लिख देंगे V naught by R ठीक है इसका mass M मान लो तो kinetic energy हम लिखेंगे half MR square by 2 ठीक है into omega omega होगा V naught by R square plus half M V naught square देखो इस तरीके से लिखेंगे तो यह किता बन गए यहां से जाएगा 1 by 4 यहां से जाएगा half तो यह हो जाएगा 3 by 4 M V naught square so that would be the kinetic energy of the disk ठीक है तो इस तरीके से हम तीनों cases में kinetic energy को लिख सकते हैं अब हमने kinetic energy को लिखना सीख लिया है बार के energy theorem कहती है कि total work done equal to change in kinetic energy तो theorem अभी भी रहेगी बस kinetic energy को लिखने का हमारा तरीका अब जादा expand हो चुका है ठीक है क्योंकि यहां हमने नए cases include कर ली है जैसे मैं करके दिखाता हूं ठीक है तो suppose हमने एक situation ली की एक rod थी इस rod को हमने horizontal position पर रखा हुआ था और इसके एक end को हमने hinge कर दिया था इसको हमने यहां से pin pass करा दी थी और pin से यह ठीक है और फिर यहां से हमने इसको release कर दिया ठीक है release from rest तो पहले तो बच्चों तुम मझे सोच के यह बताओ कि जब इसको release कर देंगे हम ठीक है जैसे यह pen है इसको यू मैने पकड़ रखा है फिर दोनों तरफ से release हो गया एक तरफ से release कर दिया मैंने एक तरफ से मैने एक pin की तरफ पकड़ लिया इसको और एक तरफ से release कर गया है तो ऐसे case में डू यू imagine कि release करने के बाद यह rod horizontal लेगी I think not I think you all imagine कि यह rod नीचे गरने लगेंगी and after some time it will pass through the vertical position okay after some time we are about to see this kind of motion where the rod has become vertical and it is moving and it is moving with some angular velocity which will then start decreasing this position को cross करने के बाद angular velocity decrease होना start जाएगी तो question हमसे पूछ रहा है कि ओमेगा की value बताओ जब rod vertical है ठीक है ओमेगा की value बताओ जब rod vertical है तो देखो इस question को हम कैसे करेंगे ठीक है we will start by thinking about a general position of the rod ठीक है इस general position में rod के उपर कौन-कौन से force लगे रहे थे वो बनाते है तो rod का contact के अवल hinge से था तो hinge ने मान लो n y n x force लगा दिया होगा ठीक है हमें direction नहीं पता इसलिए मैं दो components मान ले रहा हूँ तो यह तो contact forces हो गए non contact force के नाम पे mg आ जाएगा मुझे लिखता है work done by all the forces क्योंकि work energy theorem में हम यह लिखते है तो work done by n x 0 because this point is not displacing n y work done by n y again 0 work done by mg कैसे लिखते हैं हम लिखते है mg into change in height rather degrees in height तो height initially यह थी बाद में यह हो गई center of mass की ठीक है तो height has changed by l by 2 it has decreased by l by 2 तो यह हो गया work done by gravity work done by n x 0 था work done by n y 0 था तो total work done equal to changing energy energy तो हम लिखेंगे half ml square by 3 into omega square यह देख वहीं समुझ में आ रहा गया ठीक है अब ही pure rotation हो रहा है तो जो pure rotation में कानटी के रजी लिखने का तरीका होता है उसको हम use करेंगे initial कानटी के रजी दीर हो थी क्योंकर रहा थी क्योंकर रहा थी इसको solve कर लेंगे तो हमें omega की value मिल जाएगी so mg l by 2 is equal to ml square by 6 into omega square तो यहां से देखो जो भी cancel हो रहा है तो एक m cancel हो जाएगा ठीक है एक l cancel हो जाएगा यह 3 बन जाएगा तो यह हो जाएगा g by यह 3 हो जाएगा तो 3g by l 3g by l का root that will become omega ठीक है in this case I hope you got the hang of how we are using the work energy theorem ठीक है कुछ और examples करते हैं जैसे इस बार rod की जगह है let us use maybe what should I use a square plate तो मान लेते हैं यह square plate है इस square plate के size a मान लेते है this is a and this is also a हमने क्या कर रखा था हमने again इसके एक corner को hinge कर दिया था हमने इसके corner को hinge कर दिया था और इसको हमने thread से बांध रखा था and किसी point पे हमने thread को cut कर दिया मतलब यह जो horizontal थी फिर हमने thread को cut कर दिया इस thread को cut करते के साथ इस thread को cut करते के साथ क्या यह plate घूमना start कर देगी like do you imagine कि as soon as you cut this the plane the plate will start turning like this इसका mass M अब दा question is asking what is the maximum value of omega that we are going to witness in the subsequent motion इस question में इस situation में जो तुम्हे पहली चीज करनी है वह यह करनी है कि तुम्हे यह सोचना है कि omega की value maximum आकर होगी कब इस बारे में तुम्हें थाट देना है कि omega maximum कब होगा तो what is your thought guys can we say omega will be maximum when the center of mass is at the lowest height because center of mass lowest height पहोगा उस समय work done by gravity सबसे जादा होगा gravity ये center of mass है कहा center of mass है इस square के diagonal के intersection points में which is here so when this point is at the lowest point that means when this when this diagonal is vertical ठीक है जानी कि we are talking about a situation like this when this plate shows us a situation like this ठीक है जैसे ये वाली diagonal जो थी even this diagonal becomes vertical at that moment whatever is the omega that is the maximum omega are you getting this everyone now what is the change in height so if I measure the height or vertical distance of this point from the hinge then it was l by 2 earlier or a by 2 rather it was a by 2 earlier now it is how much so this is half of the diagonal diagonal is root 2a half of that is a by root 2 okay so the change in height is a by 2 minus a by root 2 okay or rather this is more so I should write a by root 2 minus a by 2 okay so this is the decrease in height okay and what you do now you multiply this with m into g okay so this multiplied with m g this is work done by gravity now kinetic energy so half I about this axis now we will use parallaxes theorem here so do we know the I about the axis passing through the center of the square and perpendicular to the plane we do know that that is m a square by 6 that's a standard result we will add parallaxes theorem we will use parallaxes theorem it will become m into this distance square of this distance so this will be the answer ma square by 2 into omega square this will be the answer suppose this is a inclined plane this is a very rough surface very rough very rough कहने का मतलब यह होता है, कि प्यॉर रोलिंग हो जाएगी, no matter what you use, ठीकि इसको हमने हैं से release कर दिया है, ठीकि है release करने के बाद यह नीचे आया है, ठीकि और नीचे आने के बाद इसकी कुछ speed V है, हमें V निकालना है, यह object कौन सा है? मानने हैं हमने clarify नहीं कि यह object कौन सा है, रिंग भी हो वो सकता है, डिस्क भी हो सकता है, स्फेयर भी हो सकता है, स्फेयर भी हो सकता है, तो हम कहा दोगते हैं, तो स्फेयर है, तो ICM अलग होगा, ठीक है, तो the moment I choose the object, I can choose, I can put a specific value of ICM, तो अभी के लिए हम यह बात freeze दी करते हैं, हमने कौन सा object चूज कर रहा हम इसक कि हायट डिक्रीज वो चुकी होगी बाय एचсолगी ऐच लगार में इस राउंड आब्जैट्ट che होड़ने के बाद यान की सेंटर अभी बहुँ हाँ पर है पहले यहां पर था तो य YEA जो एच हाइट नीचे गिराओ है सेंटर इसके बाद speed बताओ कितनी होगी तो करते हैं इसको तो अब इसके अंदर अगर मैं इस round object के उपड़ जो forces लग रहे हैं उनके बारे में सोचूँ what are forces come to your mind जैसे अगर ये inclined plane है तो एक force होगा normal का जो की ऐसे लगेगा एक force होगा friction का जो की ऐसे लगेगा एक force होगा mg का जो की ऐसे लगेगा अब अगर मैं लिखूंगा work done by friction plus work done by normal plus work done by gravity is equal to k final minus k initial तो इसमें work done by friction 0 आजाएगा क्यों 0 आजाएगा क्योंकि friction जिस point पे लग रहा है उसकी instantaneous velocity 0 है slipping हो नहीं दी तो bottommost point की ज़ब विलासिए आएगी वो ground की velocity के बराबर होगी क्योंकि उदनों contact में है which is 0 same goes for normal work done by gravity हो जाएगा mg h because the decrease in height is h kf तो अब kf का मतलब हुआ इस situation में kinetic energy लिखना इस situation में rolling मतलब translation भी है और rotation भी है so we will write half icm omega हो जाएगा v by r square plus half mv square this means the vcm only तो बस यहां से हम solve करेंगे is equals 2 ठीक है हम v square को common ले रहते हैं in fact 2 को इदर फेज़ देते हैं तो यह बन जाएगा icm by r square plus icm by r square plus m ठीक है तो v की value आ जाएगी root of 2 m g h divided by divided by icm by r square plus m अब denominator पेसे अगर m को भी common निकाल ले तो यह बन जाएगा इसको next page पकर बता हूँ मैं तो यह बन जाएगा root of 2 g h upon icm by mr square plus 1 ठीक है so you see this is how your formula has modified अगर हम question सीधे यह पूछते कि एक inclined plane पर ठीक है एक block को release करा यह smooth था smooth इसलिए क्योंकि friction का work नहीं आ रहा मतब कि एवद slide गर के नीचे आता यह तो high speed of the root 2 g h लेकिर वो smooth होता smooth के बना तो फ्रिक्शन का work हो जाता यह पर friction का work नहीं हो रहा ठीक है लेकिन speed जो है वो इस formula सी दी जाएगी तुम चाहो तो इसको एक standard formula की तरह याद भी रख सकते हो ठीक है यह था था कि यह था कम in handy for you यह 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 था यह था क्या जो नाग फिर्ट वो इस दूसरा प्रिक्शन बिक्शन भी इस तरह से कर लेते हैं की अ आ एक inclined plane है ठीक है and let us say हम इसके उप़र हमने इसके उप़र एक object को release करा है and the surface is smooth इस वाले केस पर क्या होगा let's discuss ठीक है तो देखो smooth surface होने पर क्या होगा friction नहीं लगेगा normal center से पास करता है जैसे इस FBD पर आते है normal center से पास करता है friction disappear हो जाएगा mg center से पास करता है so there will not be any talk so this object will just come down sliding, it will not rotate at all तो इस वाले case में अगर यह पूछा जाए कि h vertical distance नीचे गिरने के बाद speed बताओ ठीक है, तो वो simply root 2 ghe जैएगी और इस वाले case में फिरो simply root 2 gh जैएगी because there is no part of energy which is going into the rotational energy okay all right students, so what I will do I will give you an assignment to solve on kinetic energy okay, you can attempt that assignment and I think that will help you and in the next session I will teach you about angular momentum all the best students take care